तो अप्पा पैटिल जी और उनके परिवार ने साई और रानो जी की जो मदद की है उसके लिए आज से उनका हुक्का पानी बंद आज से इनके घर कोई नहीं जाएगा और ना इनको इसी के घर जाने की इजाज़त होगी इनके परिवार से कोई बात तक नहीं करेगा अब तो खुश है ना सरकार आप अब तो आप श्रीडी छोड़के नहीं जाएंगे ना खुश है ना आप मेरे प्रसन्नतान नहीं अपनी सुरक्षा देखिये ऐसा उधारण हो कि दुबारा कोई श्रीडी की सुरक्षा को महत वहीं ना समझे आज से अपा पाटिल के परिवार को कोई भी समान नहीं बेचेगा आज संपुल नभाइसकार आज लिए खंडुबा मापुजा में भी भाग लेने की अनुमति नहीं है और यह उन्दी और फ्र साई को भी कोई भिक्षा नहीं देगा संभावता तभी साही के समझ में आएगा कि उससे वचन से भी अधिक मौलेबान है मेरे श्रीडी वासियों के प्राण हरियो वासियो कावेरी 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 कावे कि यह लो यह किसके लिए ले लिए और कौन है जिसके लिए यह में ले सकता हूँ कल खंडोबाजी के पूजा में यह पहन के जाओगी ना यह हां हरे आप जानते हैं मेरे दादा ने मेरे लिए भारी सोने के गहने बनवाए थे वैसे कुश्च रोग के बारे में सुना है अपने हां क्यों नहीं गाओ में अभी एक कश्ध रोगी रह रहा है गापछ वाली अभी तक भगानी पाए यहां से मूझे लगता है आपनी न यहां से चले जाना चाहिए यहां पे रहना आपके लिए ये ठीक नहीं है कि आपको कुछ हो गया तो मैं क्या करूंगी एह ना काका वो मिठाय कितने की है मैं तुम्हे ये मिठाय ने दे सकता तात्या क्यों मैं पैशे दूंगा ना फिर भी मैं तुम्हे ने दे सकता अरे लेकन क्यों बेटा ये बाद आपने पिता जी से जा के पूछो संसार से जाने की उम्रा गई है अब ये दिन देखने पड़ रहे है उपका फानी बंद जैसे हमें कुछ रोग हो गया हो पेटा मांदीयना उसे साही करुपा, साही करुपा ये कहती रहतीयन, साही है तो सब ठीक होगा कहा है तेरे साही करुपा? तुने पूरे कहाओ कहाओ यां तक कि मेरा भी विरोध किया मेरे बेटे को कितनी बार अपमान से ना बड़ा क्योंकि तु साही कह समर्थर कर दी ति लेकिन उसने उसने बदले में क्या दिया एक साधारन आदवी को वो साह से भी उचा सम्मान दिया जिसे वो मा कहता रहता था क्या उसने एक बार भी तेरे बारे में पात्या के बारे में पिरे बीटे के बारे में सोचा अप्पा और बायजा क्यों? उन दोनों का क्या कसूर है? उन्हें ये सजा क्यों? अच्छे लोगों के साथ अन्याह हो रहे और ना ही मेरे जख में भर रहे पेरी कावेरी मेरे इतने पास आकर भी मुझसे बिना मिले चली गई तूट चुका हूँ मैं भस अब फिकर नहीं बागी रह गया है मैं भिक्षा टन के लिए जा रहा हूँ कौन देगा आपको भिक्षा? सुनाने ही अपने कुलकर्णी सरकार ने क्या का था? भिक्षा मांगना मेरा धर्म है मिले ना मिले ये उसका कर्म है तुम कंबल बनाने की तैयारी शुरू करो समान का है? क्या हवा से बनाओ कंबल? सामान आ जाएगा साफ मन जब किसी ऐसी चीज़ की कामना करता है जिसकी उसे जरूरत हो तो वो उसे जरूर मिल जाती है और जहां तक रही बात दिखरने की तो वो है ना उससे अच्छा भी रोने वाला कोई नहीं उस पर यकीन रखो उसके तरीके पर यकीन रखो वो समालने का रास्ता जरूर दिखाएगा अब तक तो अक्पाजी आपी चुके होते हैं सबसे पहले आया करते हैं हर साल अपने हाथों से खुद फूल सजाते और भाय साग्का अपने हाथों से खुद रंगोलिया बनाते बुरा तो हमें भी लग रहा है उनके लिए पर क्या कर सकते हैं मैंने सुनाई कि इस बात आत्य को मेले में किसी मिठाई वाले ने मिठाई तक नहीं दिए उस पत्चे को तो समझ नहीं आ रहा होगा कि इस अब हो क्या रहा है परिक्षा है ये खंडोबा की मलसा पती जी हम कर भी क्या सकते हैं विश्वास साइब जब उन्हें कहा कि रोग नहीं फैलेगा और वो इसका इलाज करेंगे तो राणों जी को कुछ नहीं हो और वो जल्दी स्वस्त हो जाएंगे ये विश्वास आपको साइग के ऊपर इतना विश्वास कैसे है है तो वो भी एक इनसान हमने आज तक किसी भी कुछ त्रोगी को फिर से ठीक होते नहीं देखा या सुना है किसी मरते इनसान को जिवित होते भी नहीं देखा था neighbor जब तक साही ने काशिराम का लाज नहीं किया था विश्वास तो हम करी सकता है ना बिक्षादे माई बिक्षादे माई बिक्षादे माई अल्लाः माले मुझे पहले ही लगरा था, खानास ज्यादा बन गया है अप्पेखना पड़ेगा ना दिदी, मैंने जो आपसे कहा था ना यह वही कंबल है उन्होंने बहुत पहले बनाया था तब उन्हें रोग नहीं था नहीं तो मैं इसे बेचने की कभी कोशिश नी करती ठीक है कावेरी उदर रख दो इसे बिक्षादे माई बिक्षादे माई इसे तो हम वैसे ही फेकने वाले है नो लेकिन कुलकरनी सरकार का आदेश है ना पूरा गाउं उसका पालन कर रहा है अल्लाह, माले बिक्षादे मिला अन् उससे उनका भी पेट बर जाता साही मेरे पती के लिए इतना कुछ कर रहे है और मैं राम जी वहला करेंगे राम जी वहला करेंगे साही अब इस समय भी बिक्षा मांग रहे है इसका मतलब सुबहे से कुछ भी आप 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 देख चाई को भी कोई भिक्षा नहीं देगा आप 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 कर दो कर दो Bill कर्कानी प्सहासा, तर ते लोगाए उिसे कन और उते हैं, तो कर्कानी बiénने मुफटי से नती हिए। हे खंडोबा आपका ये भग्त आज अपने धर्म का पालन नहीं कर सका आपके उस पंदे का पेट नहीं भड़ सका इस अधूरे काम को आप पूरा कर दीजिए आज तुमने मेरी बड़ी सहायता की है मित्र इस प्रशाद को मैं भिक्षा के रूप में सुईकार नहीं कर सकता क्योंकि इसे मेरे भिक्षा पात्र में नहीं डाला लेकिन रखा दो मेरे ही लिए था अगर मैं इसे नहीं लेता तो महाल सापती जी को बुरा लगता खंडोबा से उन्होंने जो क्रार्थना की है वो अधूरी रह जाती तुमने खा दिया यरी भुद्भी शान्त हो गई और महाल सापती जी की बात भी रह गई राम जी भला करेंगे नहीं मिला ना कुछ भी नहीं दिया किसी ने सब मेरी वज़े से उदर अप्पा पाटिल जी के साथ भी असा ही हो रहा होगा मेरी वज़े से लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं क्योंकि मैं कुछ करने के लायक ही नहीं हूँ बोज हूँ मैं बोज आप पे इस समाज पे और इसे बोज को जिन्दा रहने का कोई अधिकार नहीं है मैंने कहा था कंबल बनाओ बनाया तुमने किस से बनाओ मैं कंबल हाँ और और मैंने बना दिया तो कौन खरीदेगा वो कंबल जो कुछ टुरोगी ने बनाया हो कोई हाथ भी नहीं लगाने वाला मुझे तो यहां से बहुत पहले ही चले जाना चीए था राणो जी नहीं क्यों रुकूं मैं हाँ और आप को नोते मुझे रोकने वाले रोक नहीं था तो वो लोग रोकते हैं जिनसे मैंने फ्यार किया था उन्हें था अधिकार हाँ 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 साही जो, साही जो, साही हो तुक, साादी वाला मेरी चान पे चान का उस से लाया हो तुम्हारे लिए कावेरी नहीं ब्रह्मी होगा मेरा वह साड़ी तो किसी और के पास भी हो सकती है मेरी कावेरी नहीं आई थिया यह तो यह तो तो मिला योगी कावेरी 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 और यह कंबल बनाने का सामानी इसका बतलब तुम हाई थी और मैं मुझे माफ कर देना जो मैंने सोचा की यह प्रमान है के तुम आज भी मुझसे प्यार करती हो कावेरी क्यों यह कंब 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 इतने पास आकर भी मैं उनसे मिल क्यों नहीं पाई क्यों डर गई मैं सभाद से क्यों मैं समाज के बंदनों को तोड़कर आपसे मिल नहीं सकी एक अड़ों बाद मुझे शक्त दीजिये मेरी साहेता करिये मेरी लिए तो एक है तू एक भी तू अनेक भी तू एक भी तू अनेक भी तू इस वर्ष खंडोबा की महापूजा पिछले वर्ष से भी अधिक भव्य होनी चाहिए सरकार अगर इसमें वजन उठाने की परतियोगिता रखी जाए तो लोगों को बड़ा आनन्द आएगा और खास कर परतियोगिता जीतने वाले को अगर बड़ा पुरसकार मिले तो परतियोगिता और पुरसकार भी क्यों क्यों नहीं नहीं मैं तो ऐसी कह रहा था तरियोग तहलवान अंता तुम्हारी ये इच्छा अवश्य पूरी होगी और विजेता को मैं पुरसकार दूँगा चांदी के सौ सिक्के और हारने वाले को गाव के चौक को गोबर से पोत ना होगा इसलिए प्रयास करो कि तुम्ही जी जा अरियोग शरकार खंडोबा जी की महापुजा के लिए आसपास के गाव के लोगों ने खुलके योगदान दिया है अरियोग अच्छा है मुनीव अच्छा है अब ऐसी महापुजा होनी चाहिए जैसे शिरिडी ने पहले कभी न देखी हो अप्पा पाठील उसका परिवार और वो धोंगी साई इस महापुजा को देखेंगे जरूर लेकिन उसमें सम्मिलित नहीं होगे उनको ये सपष्ठ हो जाना चाहिए कि शिरिडी के लोगों को उनके बहिश्क्रित होने का कोई दुख नहीं अरियो तब ही तो आनंद आएगा लेकिन सरकार प्रशाद हमेशा अप्पा के घर से ही आता है और मुझे ये भी पता है कि उन्होंने इस बार भी सब मंगवा के रखा हुआ है अरियो जो लोग समाज के लिए चिंतित नहीं है समाज के नियमों का पालन नहीं करते है क्या उनके खर से आया भोग खंडू वाकुस भी कारिय होगा खना भी नहीं भक्त वही है जिसके रड़े में करुणा हो समाज के लिए अपने प्राण देने का संकल्प हो इश्वर की इस बनाई धर्ति को और सुन्दर बनने का दुर्दिश्चे हो और वैसे भी अप्पापाटिल तंत्र मंत्र करने वारों के साथ खुर मिल गए है शास्त्रों के अनुसार भी उनके घर से आया भोग मान्य नहीं है अरियोम जाओ ओपरा पताशा और मुर्मुरा लेके आओ मुनिम बुद्राय दे दो इना तेरे प्रती मेरी श्रद्धा आड़ी गैसाई उसमें कभी कोई कमी नहीं आएगी प्रती, अस इतना कर देना कि मेरी सबूरी नाच्छूटे अरे रेहाना मावशी अब बाहर क्यों खड़ी है? अंदर आईये ना? रेहाना? पता है रेहाना मावशी, आज आईये बड़े अच्छे लड़ू बनाया है, मैं अभी आपको खिलाता हूँ नहीं तात्या पता, इस बार ना लड़ू इतने अच्छे नहीं बने हैं मैं तुम्हारी रेहाना मावशी के लिए फिर कभी बना दूगी ठीक है लेकिन रेहाना मावशी अंदर क्यों नहीं आ रही है? वही खड़े खड़े बात करेंगी, क्या? हरी नहीं देर हो रही है, इसलिए नहीं आ रही है तु जा अंदर जा, चल मैं जानती हूँ कि तुम हमसे बात क्यों नहीं कर सकती हो मैं समझती भी हूँ काववालों के फैसले को मानना ही बहतर है लेकिन तात्या भी छोटा है, वो ये सारी बाते नहीं समझता है मैं समझा दूँगी उसे मैं समझता है सबसे पहले मैं दुशाला आपसे क्यों खरबवाती हूँ पता है क्योंकि उसके बाद मेरी किसमत जैसे खुल जाती है आपसे बोनी कराना शुभ होता है मुवारक होता है मेरे लिए ये लीजे बाई जाता लुको रियाना ये पैसे तो लेती जाओ ये तो लक्षमी का रूप होते हैं इसमें छुआ चूट कैसी ये मेरी आस्ता के परिक्षा है ना साही लेकिन मैं जानती हूँ तुम जहां भी हो मुझे देख रहे हो दो जाओ झाल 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 झाल